हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर आ गई है एक बहुत बड़ी खबर। जी हाँ, जिससे हरियाणा पंचायत चुनाव होने का रास्ता साफ होता दिखाई दे रहा है। और देखेंगे हम पूरी खबर, तो video को स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत और video को पूरा देखिए। video के नीचे लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि सबको नई खबर पता चल सके और वो थोड़ा सा रिलैक्स हो सके हो सके कि पंचायत चुनाव अब होने ही वाले हैं। क्योंकि सरकार बहुत बार बोल रही है कि अभी नहीं होंगे, दो तीन महीने लग जाएंगे और याचिकाओं पर फैसला आना है, पर इन्हीं याचिकाओं का फैसला आ गया है। जी हाँ, हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई याचिकाओं का फैसला हाईकोर्ट ने दे दिया है। और क्या कहा है हाईकोर्ट ने इन फैसले के बारे में, तो हम देखेंगे पूरी खबर। महिलाओं को जो 50 परसेंट आरक्षण की याचिका हाईकोर्ट में लगी हुई थी, उसको हाईकोर्ट ने अभी उसके ऊपर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। जी हाँ, ये याचिका बहुत दिन पहले लगी थी कि महिलाओं को 50 परसेंट के ऊपर सीमित नहीं किया जा सकता, वो जहाँ से भी चाहे इलेक्शन लड़ सकती है। पर अब की बार सरकार ने क्या किया कि 50 परसेंट के ऊपर आरक्षण देकर 50 परसेंट तक ही महिलाएं सीमित हो गई हैं और अब वो केवल 50 परसेंट सीटों पर ही इलेक्शन लड़ सकती हैं। इससे पहले ये होता था कि जहाँ से भी महिला चाहती थी वहाँ से इलेक्शन लड़ सकती थी और लोग अपने कंफर्ट के हिसाब से कि जहाँ आदमी उनके इलेक्शन नहीं लड़ सकता था वहाँ से औरत को खड़ा कर देते थे और वो औरत इलेक्शन लड़ लेती थी। पर अब की बार ऐसा नहीं हो सकता। अगर महिला की सीट आई है तो ही महिला लड़ेगी, अगर पुरुष की सीट आई है तो उसके ऊपर महिला अब की बार इलेक्शन नहीं लड़ सकती। तो ये इसके लिए याचिका लगी थी हाई कोर्ट में, पर याचिका का हाई कोर्ट ने अब याचिका की सुनवाई करने से ही इनकार कर दिया है कि हम अभी जल्द सुनवाई नहीं करेंगे। और देखेंगे पूरी खबर कि हरियाणा में पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई ये खबर है कि पंचायत चुनाव में जो बाधा डाल रही थी याचिकाएं, उनको पंजाब एंड हरिया और हरियाणा हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। हरियाणा में पंचायत चुनाव में महिलाओं को 50 परसेंट आरक्षण देने के कथित खामियों को लेकर माननीय हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जिस पर हाईकोर्ट ने सुनवाई से इनकार कर दिया है। जिन वार्डों, पंचायतों और ब्लॉक समिति को महिलाओं के लिए आरक्षित किया गया किया जाता है, उन पर कोई पुरुष कैटेगरी चुनाव नहीं लड़ सकती। याचिका में कहा गया कि ओड नंबर या ओपन कैटेगरी में महिलाओं को चुनाव लड़ने से नहीं रोका जा सकता। हाईकोर्ट ने इस याचिका पर हरियाणा सरकार को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया था। इस मामले में कोरोना के चलते सुनवाई 20 अगस्त को होनी है। अर्जी में कोर्ट को बताया गया कि सरकार जल्द ही पंचायत चुनाव करवाने की कोशिश में है। अगर एक बार चुनाव की अधिसूचना जारी हो जाती है तो उसके बाद कोर्ट की उस मामले में हस्तक्षेप करने की संभावना बहुत कम हो जाती है।
ऐसे में हाईकोर्ट इस मामले पर जल्द सुनवाई करे। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस पर आधारित बेंच ने याची की इस मांग को खारिज कर दिया है और सुनवाई को जल्द करने से बिल्कुल साफ इनकार कर दिया है। जी हाँ, अब इसको देखते हुए लग रहा है कि इस सुनवाई पर ज़्यादा अब कोई भी सुनवाई इसके ऊपर नहीं होने वाली है, क्योंकि अभी अगर इलेक्शन एक बार अधिसूचना जारी हो गई तो इस सुनवाई का कोई महत्व नहीं रह जाता, तो इसलिए अभी कोर्ट ने इसको सुनवाई से साफ मना कर दिया है। ये थी एक बहुत बड़ी खबर जो हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई आई थी। और ये ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप अपने इलेक्शन में बहुत अच्छे मतों से जीतें। धन्यवाद।